फिर एक बार आपका ये दोस्त आपके बीच में है। अगर कोई मुझे कहे कि सारे इतने कार्यक्रमों के बीच वो कौन सा कार्यक्रम है जो आपको सबसे ज्यादा दिल को छूने वाला है, अपने दिल के करीब है, तो मैं कहूँगा क्या? कौन सा? बिल्कुल सही कहा आप लोगों ने। तो आज हम बातचीत शुरू करते हैं और आजकल की फैशन है भाई हैशटैग विदाउट फिल्टर। तो हमारे बीच भी हैशटैग विदाउट फिल्टर, जैसे आप अपने दोस्तों से बात करते हैं वैसे ही करेंगे, कोई बोझ नहीं, हल्की फुल्की बात है। गलती भी हो सकती है, मेरी भी हो सकती है, और मेरी होगी तो टीवी वालों को भी मजा आएगा। तो 2002 में भी आपने देखा होगा, भारत की टीम वेस्ट इंडीज खेलने गई थी। तो उस समय हमारे एक अच्छे बॉलर अनिल कुंबले, उनको एक बाउंसर से चोट आई और पूरा जड़वा टूट गया। काफ़ी पट्टियाँ वट्टियाँ बांध करके, और उसका पेन आप समझ सकते हैं, यहाँ जब चोट लगती है तो दांत में थोड़ा सा भी दर्द होता है, कितना होता है। अब स्थिति ये थी कि अनिल बॉलिंग कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, लेकिन उन्होंने दर्द की परवाह नहीं की, रोते नहीं बैठे। अगर वो न भी खेलते तो देश उनको दोष नहीं देता, लेकिन उन्होंने तय किया नहीं, मेरा जिम्मा है, ठीक है, दर्द होता है तो होता है, जितनी पट्टियां लगा सकते हैं लगाएं, मैदान में उतरे। और आपको पता होगा कि उस समय बारह लारा की विकेट लेना यानी बड़ा अचीवमेंट माना जाता था, और ब्रायन लारा की विकेट लेकर के उन्होंने मैच का पूरा चित्र पलट दिया। यानी एक व्यक्ति का संकल्प औरों को भी मोटिवेशन का कितना बड़ा कारण बन जाता है। ऐसी अनेक घटनाएं आपके सामने होगी जिसको देख करके आप तय कर सकते हैं कि मैं इमोशंस को मैनेज करने का मेरा तरीका, उस पर देखने का मैं ऐसा कर, कैसी तरीका है उस पर निर्भर करता है। अगर इसको हमने कर लिया तो मूड ऑफ होगा, लेकिन फिर भी आप पल दो पल में उसको मैनेज भी कर लेंगे और फिर आप उसी स्वस्थ मन से अपनी बात को आगे बढ़ा सकेंगे। आज दुनिया बहुत बदल चुकी है, संभावनाएँ बहुत बढ़ गई है। सिर्फ परीक्षा के अंक ही जिंदगी नहीं है। उसी प्रकार से कोई एक एग्जामिनेशन ये पूरी जिंदगी नहीं है, वो एक पड़ाव है। सबसे पहले हमने हमारे पूरे जीवन का ये महत्वपूर्ण पड़ाव मानना चाहिए, लेकिन यही सब कुछ है ये कभी नहीं मानना चाहिए। जिस दिन माँ-बाप को मैं खास प्रा-, प्रार्थना करूँगा कि आप बच्चों को ये नहीं तो बस कुछ नहीं, ये जो मूड बना देते हो, मेहरबानी करके ऐसा मत करो। ये हुआ अच्छी बात है, ज्यादा अच्छा हो और अच्छी बात है, लेकिन कुछ न हुआ तो जैसे दुनिया लूट गई, ये सोच बिल्कुल ही आज के युग में उपयुक्त नहीं है। बहुत सारे स्कोप है, जीवन के किसी भी क्षेत्र में जा सकते हैं आप। आपने देखा होगा किसान, हो सकता है स्कूली शिक्षा बहुत कम हुई हो, लेकिन वो सीखता है, अनुभव करता है, टेक्नोलॉजी अडॉप्ट करता है, शिक्षा की अपनी खे-, खेती की पद्धति बदलता है, आधुनिक करता है, जीवन को कितना बढ़िया बना देता है। और इसलिए मैं साफ कहूँगा कि परीक्षा का महात्म्य है, उसके बावजूद भी परीक्षा ही जिंदगी है, ये सोच से हमें बाहर आना चाहिए। जीवन में कई प्रवृत्तियाँ होती हैं, कई चीजें होती हैं, इसको लेकर के हम आगे बढ़ सकते हैं। जहाँ तक मोटिवेशन एंड डिमोटिवेशन का सवाल है, जीवन में शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति हो जिसको इन चीजों से गुजरना न पड़ता हो। हर किसी को इस दौर से गुजरना ही पड़ता है, बार-बार गुजरना पड़ता है। कभी कुछ करने के लिए बहुत मोटिवेटेड होते हैं, कभी एकदम से असफलता मिली तो डिमोटिवेट हो जाते हैं। अब आप देखिए चंद्रयान, आप सब रात को जाग रहे थे, हैं? चंद्रयान को भेजने में आपका कोई कंट्रीब्यूशन था क्या? नहीं था। लेकिन आप ऐसा ही मन लगा के बैठे हुए जैसे आपने ही किया है। किया ऐसा होता था कि नहीं होता? और जब नहीं हुआ तो आप सबके सब साइंटिस्ट के बाद और पूरा हिंदुस्तान एक प्रकार से डीमोटिवेट हो गया या नहीं हो गया था। आप सब रात को जाग रहे थे। कभी-कभी विफलता हमको ऐसा कर देती है। तो मैंने कहा ऐसा करो यार, सबको बुलाओ। तो फिर जो बेचारे सो गए थे उनको बुलाया। मैंने कहा देखिए सुबह हमको जाना है, लेकिन हम कार्यक्रम बदल कर देंगे, सुबह हम जल्दी नहीं जाएँगे, देर से जाएँगे। और इन साइंटिस्टों को रात के तीन बज गए हैं, लेकिन क्या सुबह सात, साढ़े सात, आठ बजे इकट्ठे हो सकते हैं क्या? मैं मिलना चाहता हूँ। और इसलिए मैं सुबह उन साइंटिस्टों को फिर से इकट्ठा किया, मेरे भाव मैंने व्यक्त किए, उनके परिश्रम को जितनी सराहना की जा सकती है कि देश के सपनों की बातें की, एक पूरा माहौल बदल गया। और वहाँ बदला ऐसा नहीं, पूरे हिंदुस्तान का बदल गया। जिस घटना ने, कहने का मतलब यह है कि हम विफलताओं में भी सफलता की शिक्षा पा सकते हैं। हर प्रयास में हम उत्साह भर सकते हैं। और किसी चीज में आप विफल गए, इसका मतलब यह है कि अब आप सफलता की ओर चल पड़े हैं। मैं भी आपसे चाहूँगा कि टेक्नोलॉजी को अपने जीवन के विकास में एक साथी के रूप में जोड़ दीजिए आप, लेकिन जिंदगी का हिस्सा टेक्नोलॉजी मत बनने दीजिए, जिंदगी का हिस्सा। और इसके लिए आपने देखा होगा आजकल परिवार में तीन लोग हैं, सभी तीन कोने में बैठे हैं, हर कोई मोबाइल में बिजी है। देखिए एक काम आप जीवन में तय करेंगे, पर डे इतना समय मेरा, एक घंटा दो घंटा, केयरफुल, जो मैं खाली हूँ, लेकिन मैं अपने आप को टेक्नोलॉजी से दूर रखूँगा। पर डे एक घंटा दो घंटा टेक्नोलॉजी फ्री आवर, क्या कर सकते हैं आप?
कोई गैजेट नहीं, कुछ नहीं। मैं, मेरे परिवार, मेरे दोस्त, मेरा मेरा बगीचा, मेरे घर में अगर कुत्ता है तो कुत्ता, जो भी है, बिल्ली है तो बिल्ली, जो भी है, ये एक घंटा मैं तय करूं, नो टेक्नोलॉजी, ऐसा कर सकते हैं क्या? जिस परिवार में दो तीन कमरे होते हैं, कुछ बहुत ही गरीब परिवार हैं, उनके लिए तो टेक्नोलॉजी का प्रॉब्लम भी नहीं है, लेकिन दो तीन कमरे हैं, क्या आप तय कर सकते हैं माँ बाप से आज बैठ करके वापस जाने के बाद कि घर के अंदर एक कमरा ऐसा तय करेंगे जिसमें टेक्नोलॉजी को नो एंट्री? तो एक प्रकार से मैं टेक्नोलॉजी के अतिशय महात्म्य भी देता हूं, एट the same time मेरे भीतर का इंसान रोबोट न बन जाए इसकी भी चिंता करता हूं, और इसलिए दोनों को बैलेंस बना करके चलने के कुछ तरीके हैं जो मैंने आपको बताए हैं। अगर आप कोई एक्स्ट्रा एक्टिविटी नहीं करते हैं, आप एक बिल्कुल रोबोट की तरह जो सॉफ्टवेयर आपके अंदर डाला है उसी प्रकार से सुबह से शाम करते रहोगे तो आप रोबोट बन के रह जाओगे। क्या हम चाहते हैं कि मेरा देश का नौजवान रोबोट बन जाए? नहीं चाहते। हमारा नौजवान ऊर्जा से भरा हुआ, सपनों को लेकर के चलने वाला, साहस सामर्थ्य दिखाने वाला, ये अगर नहीं होगा तो कुछ नहीं होगा। और इसलिए हमने अन्य गतिविधियां, एक्टिविटी, उसमें उदासीन कभी नहीं रहना चाहिए। ये ठीक है, समय का मैनेजमेंट करना चाहिए, संतुलन करना चाहिए, लेकिन उस एक्टिविटी यानी बिल्कुल बेकार, सब बर्बाद हो जाएगा, ये नहीं होना चाहिए। एक समय था जब अवसर बहुत कम थे तो लगता था भाई एक बार किताबों की दुनिया से आगे बढ़ जाऊं फिर रास्ते खुल जाएंगे। आज ऐसा नहीं है, आज अवसर बहुत है और इसके लिए अगर हम कोशिश करें, हम प्रयास करें, तो हम अवश्य परिणाम प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप स्कूली जीवन में विविधताओं भरे जीवन को कसने का आदत बनाते हैं तो आने वाले जीवन में ये बहुत उपयोगी होता है। जितना क्लासरूम में पाई हुई शिक्षा का महत्व बन जाता है, उतना ही 35-40 साल की उम्र के बाद ये अन्य चीजों से अपने आप को जो कसा हुआ है वो जीवन जीने के लिए बहुत काम आता है। और इसलिए एक को दूसरे का दुश्मन नहीं मानना चाहिए, एक दूसरे को नुकसान करना ऐसा मत मानना चाहिए। हमें एक्स्ट्रा एक्टिविटी करनी चाहिए। और दूसरा, दसवीं बारहवीं के विद्यार्थियों को तो मैं जरूर कहूँगा कि आप कुछ न कुछ तो एक्स्ट्रा कीजिए, डेली पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, तो आपका माइंड थोड़ा फ्रेश हो जाएगा। आप उसी में लगे रहोगे, किताब ये बस एक एक चीज दस दस बीस बीस बार करते रहोगे तो आप बिल्कुल बन जाओगे। तो ऐसा बिल्कुल मत होने दीजिए। वोकेबलरी बहुत अच्छी होनी चाहिए। क्या कभी हम अपनी मातृभाषा की डिक्शनरी या किसी अन्य एक भाषा की डिक्शनरी, जो भी आपको पसंद आए, अंग्रेजी करना है अंग्रेजी, क्या डेली अपने मोबाइल फ़ोन में जो डिक्शनरी है तय करेंगे कि आज मैं कम से कम दस नए स्पेलिंग और उसका मीनिंग दिन भर में जब भी जाऊं मोबाइल फ़ोन निकाल करके देख लूँगा, याद कर लूँगा, पर डे दस। बोलिए टेक्नोलॉजी उपयोगी हुई कि नहीं हुई? माँ बाप ने भी ये सोचना चाहिए, टीचर्स ने भी सोचना चाहिए, उनको अंदाज होना चाहिए कि जिस स्टूडेंट के साथ या जिस बच्चे के साथ हम व्यवहार कर रहे हैं उसकी कैपेबिलिटी कितनी है। ये माँ बाप को, टीचर को अंदाज होना चाहिए और उसको प्रोत्साहित करना चाहिए। मैं माँ बाप को यही कहूँगा कि आप बच्चे बड़े हो गए हैं ये स्वीकारिए, ऐसा नहीं कि अब भी वो अरे तो, तो तीन साल का है भले बारहवीं में पढ़ता है, ऐसा भी नहीं। बच्चा बड़ा है वो स्वीकार कीजिए, लेकिन खुद को खुद को आप जब वो तीन साल के चार साल के बच्चे थे तब जो आपकी साइकी थी उनको मदद करने की, उसको जीवन भर जिंदा रखिए। उसको कभी मरने मत दीजिए। जिस परिवार में माँ बाप की ये सोच होती है कि मैं मेरे बच्चों में उनको जहां जाना है जैसे जाना है, रास्ता अगर सही है तो मैं हमेशा प्रोत्साहित करने के लिए प्रयास करूं। परस्यू करना चाहिए, प्रेशर नहीं करना चाहिए। जितना ज़्यादा प्रोत्साहित करोगे उतना परिणाम ज़्यादा मिलेगा, जितना प्रेशर करोगे उतनी समस्या को बल मिलेगा। अब माँ बाप को तय करना है, टीचर को तय करना है कि हमें समस्या को बल देना है कि प्रोत्साहित करके उसको ही शक्ति में परिवर्तित करना है। मैं रास्ता चुनूंगा प्रोत्साहित करना, हर बालक की शक्ति को उजागर करना, उसको प्रोत्साहित करना, इसी को मैं बल दूंगा।
दिन भर का काम, थकावट, अलग-अलग मन के अंदर कुछ घटनाएँ, पूरा दिन बीतता है, ये चीज़ें धीरे-धीरे जुड़ जाती हैं और होते-होते आप कल्पना कर सकते हैं कि आपका माइंड, आपकी मनस्थिति कितनी एंगेज होगी शाम के समय। और रात को अगर आप पढ़ने के आग्रही हैं तो सोचिए क्या सचमुच में आपका बिल्कुल मन एकदम खाली होगा क्या? नहीं होगा। प्री ऑक्यूपाइड बहुत सी चीज़ें होगी, बहुत सी चीज़ें भरी पड़ी होगी और दिन भर की घटनाएँ होगी तो उसका एक्शन रिएक्शन भी मन में चलता होगा। और इसलिए संभव है, संभव है कि रात को आप उतना फोकस न कर पाते हो, संभव है, सबके लिए सच नहीं हो सकता है। लेकिन ये सत्य है कि गहरी नींद के बाद, और मैं तो नहीं कहूँगा कि तीन बजे उठ करके पढ़ो, वरना फिर आप माँ को उठाओगे, माँ तीन बजे उठना है चाय पिला दो। <laughs> लेकिन एक रीजनेबली सुबह सूर्योदय के पहले अगर तैयार हो करके पढ़ना शुरू करते हैं तो पूरी तरह आप बिल्कुल मन से एकदम तंदुरुस्त होते हैं। जैसे बारिश के बाद आसमान कैसा साफ नजर आता है, वैसा मन भी होता है। अब आप सोचिए उस समय जो आप पढ़ेंगे वो ज़्यादा रजिस्टर होगा कि नहीं होगा। और इसलिए हमारे यहाँ अनुभव से ऐसा माना गया और दुनिया में भी शायद माना गया है, मेरे पास कोई साइंटिफिक एनालिसिस तो नहीं है, लेकिन जो माना गया है और जिसमें मेरा भी विश्वास है कि सुबह बहुत ही उत्तम कालखंड होता है, फ्रेश होते हैं, थकान नहीं होती है और अध्ययन से ही शुरू करते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहता है। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि ज़्यादातर विद्यार्थियों का प्रॉब्लम ये है। ज़रूरी नहीं है कि आपको रात को पढ़ना है या सुबह पढ़ना है। हर एक की अपनी विशेषता होती है, अपनी आदतें होती हैं और आप जिसमें कंफर्ट हो वही करो। मैं फिर एक बार एचआरडी मिनिस्ट्री का हृदय से अभिनंदन करता हूँ। मैं देश भर के स्कूलों का धन्यवाद करता हूँ, विशेष करके सभी टीचर्स का धन्यवाद करता हूँ। मैं सभी अभिभावक का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने लगातार इस Parichaa पर चर्चा, इस कार्यक्रम को सफल बनाने में बहुत बड़ी मदद की है।